तिन सुक्या जिले के माकुम में अउनाजल पर्देश से उर्षा भेज़े जा रहे दो हाती जब अउनाजल पर्देश के लाथाउ से उर्षा भेज़े जा रहे थे दो घरेलू हाती 11 अपरेल की रात को माकुम पुलिस ने ट्रक नमबर BR-01GH-0435 को पकड़ा जिसके द्वारा हातीयों को भेजा दा रहा था दुम दुम अब बन भी भाग ने ताकिका थे द्वारा हातीयों को जब किया 12 अपरेल की रात को तिन्सुक्या जिला के माकुम पुलिस द्वारा 14 चक्के के ट्रक नमबर BR-01GH-0435 को पकड़ा जिसके द्वारा दो हातीयों को उर्षा भेजा जा रहा था इन हातीयों को अर्णाचल पर्देश के नमसाई जिले के लाठाओ से किसी संजीब नामक ब्यक्ति द्वारा उरिषा भेजा जा रहा था हाती तु कोद जबो? उरिषा उरिषा जबो कोड़ा ही से? लाठाओ अर्णाचल कुं डिस्टिक हो ए टू? नमसाई डिस्टिक कार हो हарт क्या वाले जू परीषा क्य Municipal क्या चार मालीक कुन हो एब लाषा जेता है दू अ कि मैंनोो क। क्यों मालग तो नाम की? संजित शार की मनुवाइब चाइब आज दूर्दुमा बन बिभाग को इस मामले की जानकाई जने के बाद आज दूर्दुमा बन बिभाग दूर्दुमा जाज है कि ट्रक्ट एवं हाथियों को जब्द किया गया है आदी दुका वनोसरोपा हेसी गाई एकाना बोग पोई दिखले, अखम बाहेरे नियाजाने, जुआ गल निखा मादून थाना जाएकों डिजेन पोई दिखले, तिखले आम गोर खाना दिखले, तो तेरा माद कोवरी रांग आई लोगज्डे, आदी दुकार निका बस्तति उलेख निये है कि असम के तिन्सुक्या जिले से फर्जी दस्तावेजो के सहार है, हातियों के तसकरी के कई मामले पहले हो चुके हैं, लोगों को संदे है कि इन हातियों को भी फर्जी दस्तावेजो के सहारे राज्य से बाहर भेजा जा रहा था, अब सच्चाई क्या है, यह बन विभाक के जाच के बाद ही सामने आपाएगा, काजल चोधरी पिक नियोज म कुम